गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग बताइए। एक मिनट जरा सा। गुड मॉर्निंग, क्या चाल? गुड मॉर्निंग आप सबको, गुड मॉर्निंग। चलिए आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे जीके जीएस का क्लास ना। एक सेकंड बस। चलिए तो एक बार आप लोग ये बता दीजिए, ऑडियो वीडियो सब ओके है? आप सबको गुड मॉर्निंग, ठीक है। ऑडियो वीडियो सब ओके है? एक बार बस ये बता दीजिए ऑडियो वीडियो, ताकि हम लोग प्रॉपर शुरू कर सकें। ऑल ओके, चलिए ठीक है। तो देखिए आज तो हम लोग का Introduction क्लास है ना, आज पहला क्लास है और आज हम लोग का क्या है, Introduction क्लास है। तो आज हम लोग बस डिस्कस थोड़ा सा करेंगे कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ठीक है। वीडियो कुछ सही नहीं है, वीडियो सही नहीं है, बाकियों के लिए भी वीडियो सही नहीं है। एक बार बता दीजिए तो कि आप लोग बाकियों को भी वीडियो सही नहीं दिख रहा है? नो, ऑल ओके, ओके है। आ, आप में से जिनको जिन्होंने मैसेज किया था वीडियो सही नहीं है, वो आप रिफ्रेश कर लीजिए एक बार, ऐप से बाहर जाइए या आप पोर्टल पे हैं तो पोर्टल को कट करके बाहर आ जाइए, उसके बाद फिर से आप रिज्वाइन कीजिए, क्योंकि अगर मेरे एंड से सही नहीं होगा ना तो किसी को सही नहीं दिखेगा, क्योंकि यहीं से तो टेलीकास्ट हो रहा है सबके लिए, ठीक है। तो चलिए आप में से ये बताइए तो आप में से कितने लोग मेरे से पहली बार मिल रहे हैं? कि शकल तो पहली बार देखे हैं, इससे पहले तो दिखा नहीं था अड्डा पे, बताइए तो। इसका मतलब आप लोग में से ऑलमोस्ट सभी मुझे पहली बार देख रहे हैं। वाह भाई, मैं पाँच महीने से अड्डे पे हूँ, हम कहाँ थे अभी तक? तो देखिए मेरा नाम राजा हुआ, मैं थोड़ा अपना परिचय दे देता हूँ फिर। और मैं पिछले पाँच महीने से लगभग, हाँ ऑलमोस्ट पाँच महीना तो हो गया होगा, तो पाँच महीने से लगभग, हाँ पाँच महीने से, साढ़े चार पाँच महीने से मैं अड्डे के साथ जुड़ा हुआ हूँ, ठीक।
अच्छा, मनीषा ने देखी है, कुछ लोगों ने क्लास किया भी है। तो इससे पहले मैं यूपीएससी की तैयारी करता था, तो कभी मतलब ऐसा कुछ नहीं था कि इससे पहले किसी और प्लेटफॉर्म पे पढ़ाते थे। तो इससे पहले यूपीएससी का तैयारी करते थे। 2022 में मेरा लास्ट अटेम्प्ट था, मेंस लिखे हुआ नहीं, तो उसके बाद तो कुछ करना होता है। अब यूपीएससी का तैयारी लंबे समय तक जब करता है लोग, हिंदी माध्यम का स्टूडेंट हूँ और मैंने 9 अटेम्प्ट दिए थे यूपीएससी के, जिसमें से 4 बार मैंने मेंस लिखा। अनफॉर्चुनेटली एक भी बार सिलेक्शन नहीं हुआ। और इतने साल तक पढ़ाई करने के बाद आदमी को कुछ आता भी नहीं है और पढ़ने पढ़ाने के अलावे, तो स्वाभाविक था इसी फील्ड में जुड़ना था। हिस्ट्री का 11 में है। अच्छा, हिस्ट्री का जो 11 बजे से क्लास होता है उसमें है ना, तो I am Sanjana Kumari, Abhishek Kumar, ठीक है, मैं याद रखूंगा कि जो अभिषेक कुमार है वो दरअसल संजना है, अभिषेक के नाम से आईडी है, संजना कुमारी। तो उसके बाद से मैं यहाँ आ गया, अड्डा जुड़ गया और तब से मैं पढ़ाता हूँ। तो 11 बजे वाले बैच में हिस्ट्री पढ़ाते हैं, आप लोग के लिए कंप्लीट जीके जीएस है। तो अब ऐसा है कि अभी तो हिस्ट्री ही शुरू होगा और बाकी आप लोग मेरे से हिस्ट्री के अलावे चाहे किसी भी सब्जेक्ट से कोई भी प्रश्न हो, ठीक है, किसी भी सब्जेक्ट से कोई भी प्रश्न आप लोग को परेशान करे कभी भी, मतलब जब तक आप लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो आप लोग बेझिझक मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि हिस्ट्री तो हम लोग पढ़ेंगे ही साथ में, ठीक है, हिस्ट्री तो हम लोग पढ़ने ही वाले हैं, हिस्ट्री तो हम लोग पढ़ने वाले हैं। इसके बाद जो बेसिक ये हो सकता है, पॉलिटी में प्रॉब्लम हो सकता है, और क्या है सब्जेक्ट, जियो में प्रॉब्लम हो सकता है, इकोनॉमिक्स में प्रॉब्लम हो सकता है, और इकोलॉजी इन्वायरमेंट में प्रॉब्लम हो सकता है, इकोलॉजी में प्रॉब्लम हो सकता है। कम से कम ये मेरा कोर एरिया है। कोर एरिया मतलब यहाँ से रिलेटेड कोई भी समस्या हो आप लोगों को तो आप लोग सीधे मुझसे पूछ सकते हैं। हाँ, लेकिन कोशिश कीजिएगा पता है क्या कि कॉन्सेप्चुअल चीजें पूछें। आप अगर फैक्चुअल पूछेंगे ना तो हो सकता है मैं जवाब ना दूं। कॉन्सेप्चुअल और फैक्चुअल तो आप सबका क्लियर है कि कॉन्सेप्ट एक होता है कॉन्सेप्ट या कॉन्सेप्चुअल, कॉन्सेप्ट से ही रहने देता है, और एक होता है फैक्ट। दोनों में पता है क्या अंतर होता है? जैसे भारत कब आजाद हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस में। एक कॉन्सेप्चुअल हुआ, सॉरी फैक्चुअल हुआ, और कॉन्सेप्चुअल क्या है? तो आज़ादी से संबंधित जो सर्कमस्टांसेस है कि किन परिस्थितियों में भारत आज़ाद हुआ, भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में ही क्यों आज़ाद हुआ, उसके पहले क्यों नहीं आज़ाद हुआ, ये कॉन्सेप्ट का पार्ट है ना। तो कॉन्सेप्चुअल और फैक्चुअल में अंतर होता है। फैक्ट रटना पड़ता है, कॉन्सेप्ट समझना पड़ता है। तो जैसे आप पूछेंगे हमसे इकोनॉमिक्स में, जैसे कि सर रेपो रेट बहुत सुनते हैं, रेपो रेट आरबीआई ने बढ़ा दिया है, रेपो रेट घटा दिया है, रिवर्स रेपो रेट सुनते हैं, एसएलआर सुनते हैं, सीआरआर सुनते हैं, ये सब बैंक रेट सुनते हैं, ये सब क्या होता है, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी सुनते हैं। तो ये है कॉन्सेप्ट का पार्ट ना कि रेपो रेट क्या है। लेकिन अब आप पूछेगा सर ये बता दीजिए तो कि अभी जो आरबीआई ने रेपो रेट बढ़ाया है वो कितना बढ़ाया है, अभी कितना है रेपो रेट, अभी रेपो रेट कितना है, कितना परसेंट है रेपो रेट, ये बता दीजिए तो। अभी हाल फिलहाल में रेपो रेट चेंज किया तो वो फैक्ट का पार्ट है, वो मेरे से नहीं हो पाएगा मे बी, ठीक है, कि अभी कितना है रेपो रेट, या रेपो रेट हाँ कितना है, छः परसेंट है या साढ़े पाँच परसेंट है, तो ये मुझे नहीं पता होगा मे बी, मतलब जरूरी नहीं है पता होगा ही नहीं होगा, एकदम फैक्ट में पूरा गोल है ऐसा तो है नहीं। आ, आप लोग का ना कमेंट थोड़ा सा इतना तेजी से, हाँ मेरा राइटिंग मस्त है, ऊपर वाला हमको ना बोला था तुम डॉक्टर बनना, लेकिन हम धरती पे आके कुछ और ही बन गए, पर राइटिंग तो वही दिया था इसी वजह से। तो <laughs> हिस्ट्री हम लोग को तो मौर्य पे है, तो ये क्या पढ़े। देखिए आप लोग को अगर जीएस आई थिंक जहाँ तक मुझे पता है कि पहले आप लोग पढ़ते थे जितेंद्र सर से ना, तो जीतू सर तो अब है नहीं अड्डा के साथ, वो अड्डा प्लेटफॉर्म को छोड़ के जा चुके हैं। क्यों गए ये सब मेरा डोमेन नहीं है, मैं नहीं बता सकता हूँ, बेटर अपॉर्चुनिटी के लिए, ठीक है। तो अब ऐसा तो है नहीं कि आप लोग की रिस्पॉ-, अड्डा की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो इस वजह से अब मैं आप लोगों का जीके जीएस का शिक्षक हूँ। हाँ ये हो सकता है कि आप लोग को थोड़ा सा जीतू सर जैसा ना मिल पाए, मे बी मैं कोशिश करूंगा देने का, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अरे जीतू सर से हम अच्छा पढ़ाते हैं, बिल्कुल नहीं, वो हमारे सीनियर हैं, वो हमेशा मेरे से बेटर है, रहेंगे। बट क्या है कि मैं कोशिश करूंगा कि आप लोग को जीतू सर का कमी ना खले। ये ग्यारह बजे वाले बैच में भी एक समस्या थी, ठीक। अभी हम थोड़ा सा क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग उस पर भी डिस्कस करें। आज आप लोग पढ़ने के ख्याल से मत सोचिएगा कि आज हम लोग पढ़ेंगे बैठ के, हालांकि थोड़ा सा पढ़ लेंगे, पर आज हम लोग बस यूं ही आ, बात करेंगे। तो क्योंकि Introduction क्लास है, Introduction मतलब Introduction आपका मेरा, क्या पढ़ने वाले हैं, कैसे पढ़ने वाले हैं, नोट्स कैसे रहेंगे, या अगर आप लोग कुछ चेंजेस चाहते हैं तो वो चेंजेस, इसी वजह से आज जो है ना पब्लिक है पूरा, क्या बोलते हैं, कमेंट सेक्शन। और सर ये बैच में विनायक का, ये विनायक फोर पॉइंट ओ चल रहा है, ओके। ये विनायक, I have Afreen, Afreen को एक डाउट है, पूछिए आफरीन।
तो आप लोग का इंट्रो तो चलता रहेगा पर डे, इंट्रो अपना अपना देने का ज़रूरत नहीं है, मैं बस अपना परिचय दे दूँ ताकि आ, हाँ तो कहाँ थे हम लोग? जीतू सर। तो ऐसा है कि कोशिश रहेगी यही कि जीतू सर के लेवल तक पहुँचने का कोशिश करें। एक माइलस्टोन तो होता ही है सामने लोगों के, उस माइलस्टोन को टच करने का लोग प्रयास करता है, तो मैं भी ये प्रयास करूँगा। एक दूसरा चीज़ क्या है कि आप लोग ना अभी थोड़ा जज मत कीजिएगा हमको, पाँच सात दिन पढ़ लीजिए, उसके बाद जज कीजिएगा कि बढ़िया पढ़ाता है, बेकार पढ़ाता है, घटिया पढ़ाता है, महाघटिया पढ़ाता है, कुछ भी कर लो मास्टर तो मत बनो, मतलब उसके बाद जो भी कमेंट करना हो ना। आ, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और उसके बाद अभी मेरा विनायक को लेकर के वाईटी पर क्लास नहीं शेड्यूल किया गया। हालाँकि हम पिछले दो दिन से क्लास ले रहे थे रात के ग्यारह बजे, ग्यारह बजे से लेकर के एक बजे तक। ये पीएम है, नहीं ये तो एएम हो जाएगा और ये पीएम हो जाएगा। ग्यारह पीएम से एक पीएम के बीच दो दिन से क्लास चल रहा था। आज भी है, तीन दिन का क्लास शेड्यूल है, ठीक है। लेकिन ना आज का क्लास सोचते हैं थोड़ा सा ये करवा देते हैं, मतलब बंद रहेगा, क्योंकि सर लोग जैसा बोल रहे थे कि आपका तीसरा दिन क्लास नहीं रहेगा, क्योंकि जानते हैं ग्यारह से एक तक क्लास जो कर रहे थे विनायक में रात के, तो फिर यहाँ से घर जाते जाते लगभग बज जाता था डेढ़ पौने दो बज जाता था। सोते सोते मतलब फ्रेश व्रेश वहाँ पे होकर के पैर वैर धो करके जब सोने भी जाएँगे तब भी जाते ही तो नींद आएगा, स्विच तो है नहीं कि ऑफ किए खत्म। ढाई बज जाती थी। अब सोचिए कि ढाई बजे वाला बंदा सोया हुआ है, वो भी क्लास व्लास ले करके जा करके यहाँ से, और फिर सात बजे हाजिर होना है, तो थोड़ा सा समस्या तो हो ही जाता है। अच्छा, सोनू मुझे और जीतू सर दोनों को नहीं जानते हैं, कोई बात नहीं सोनू, फिर तो आपके लिए <laughs> हम ही जीतू सर हैं। <laughs> ठीक है, हाँ नया कुछ पढ़ने को मिलेगा बिल्कुल सरन। तो ये तो हो गया ना। और आप लोग को मेरे बारे में कुछ जानना हो तो पढ़ाई का जो बैकग्राउंड है मेरा, मैं ना मतलब पहले बैंकिंग का तैयारी करता था, मतलब आज से 2012 का बात है। बैकग्राउंड में बता देता हूँ। और बैंकिंग में मेरा सिलेक्शन हुआ था Bihar क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। आप में से कितने लोगों ने नाम सुना है Bihar क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक? क्षेत्रीय का कैसे ही होता है इंग्लिश में, क्षेत्रीय जैसा कुछ। इसमें था मैं क्लर्क, क्या था, क्लर्क था। फिर बाद में मेरे कुछ दोस्त यूपीएससी का तैयारी करने के लिए दिल्ली आ गए। उन लोगों ने बताया कि यूपीएससी की तैयारी बहुत आसान होती है, आ जाओ आ जाओ तुम भी मिल के करेंगे तैयारी ना तो पक्का हो जाएगा ना। तो उसके बाद मैं आ गया यूपीएससी की तैयारी करने अपने दोस्तों के पास। फिर वो उसमें से वैसे एक दो का हुआ, हालाँकि यूपीएससी नहीं हुआ, अलग अलग हुआ यूपीएससी, हालाँकि कुछ दोस्तों का हुआ है मेरा यूपीएससी, मतलब जो दिल्ली में आके दोस्त बने इतने साल। तो ना मैंने बैंक का जॉब छोड़ दिया, नया नया हुआ था, बैंक का जॉब को क्विट करके मैं आ गया यूपीएससी की तैयारी करने। कुछ लोग अभी भी बोलते हैं मेरे परिवार में कि मेरा सबसे बड़े जीवन का ब्लंडर था।
शायद वो सही भी है ना, अदरवाइज अभी तो मेरे साथ मेरा एक दोस्त जो बैंक कलर ज्वाइन किया था दोनों साथ में, वो अभी आ, इसी बैंक में क्या है, मैनेजर के पद पे है, खैर जो भी है। तो यूपीएससी का चार बार उसके बाद अटेम्प्ट दिया, उसके बाद इस बीच और कुछ भी नहीं किया ना। तो सर डाउट क्लास कब होगा? डाउट क्लास भी बीच बीच में रहेगा। पर्सनल लोन <laughs> पर्सनल लोन लेना है अगर बैंक के बारे में से पूछ रहे हैं, चूंकि आप बैंक से थे इसलिए बताइए, तो उसका क्या अलग-अलग बैंक का अलग-अलग प्रोसीजर होता है थोड़ा बहुत। दूसरा चीज़ क्या है, आपके सिविल स्कोर मायने रखते हैं कि सिविल स्कोर क्या है आपका, एक। दूसरा बात है कि बैंक को आपको श्योर शॉर्ट इनकम दिखाना होगा जहां से आप उसका ईएमआई चुकाएंगे। हाँ देखिए बता रहे हैं, एक्चुअली बात ये है ना कि विनायक जो कंबाइन पूछ रहे हैं आप कि ये कंबाइन है क्या, ऐसा है नहीं। विनायक 1.0 ग्यारह बजे से होता है, उसके बाद ये जो विनायक है 3.0, 2.0, 4.0 के लिए ये बैच है बेसिकली, तो इसको स्टार्टिंग से ही किया गया है। लेकिन विनायक के सभी बच्चों को विनायक का हर बैच का एक्सेस है, जहां जिससे जितनी बार पढ़ना चाहे पढ़ सकते हैं। सर सॉरी, ये सब हम विनायक वन, आप विनायक आप वन से हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप यहाँ भी फ्रेश से पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये तो हुआ मेरे बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन। अब हम लोग पढ़ाई क्या करने वाले हैं इस पर थोड़ा बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हिस्ट्री। एक तो देखिए समस्या क्या है ना, हिस्ट्री शुरू हो रहा है और हिस्ट्री बहुत बोरिंग सब्जेक्ट है, उसको इंटरेस्टिंग वे में कैसे पढ़ाया जाए पता नहीं, ठीक है। सर आप पूरा जीके जीएस कराएंगे, करंट अफेयर्स भी? आ, मतलब जीके जीएस तो पूरा कराएंगे, अगर कोई और सर नहीं लेते हैं तो। करंट अफेयर्स पे थोड़ा बात चल रहा है कि करंट अफेयर्स, क्योंकि देखिए जीके जीएस ही बहुत ज़्यादा हो जाता है और प्रिपेयर भी खुद करना पड़ता है, नोट्स वोट्स भी खुद बनाना पड़ता है, ऐसा है नहीं, ठीक है। तो आप पहली बार रुचि ऑनलाइन क्लास कर रहे हैं, कोई बात नहीं है। यूपीएससी में संतोष कितना अटेम्प्ट दिए? यूपीएससी में हम नौ अटेम्प्ट दिए थे संतोष, नौ अटेम्प्ट दिए थे यूपीएससी में, जिसमें से हम चार बार मेंस लिखे हैं हिंदी माध्यम से। तो चार बार मेंस लिखे हैं। 2017 में मैं पहली बार मेंस लिखा था, फिर मैं 2018 में मेंस लिखा, फिर 2020 में मेंस लिखा, 2019 में प्री फेल कर गए थे, और फिर 2022 में लास्ट ईयर मेंस लिखा। नंबर मत पूछिएगा कितने नंबर से चूक गए थे। तो हिंदी माध्यम से कुछ लोग कहते हैं बड़ी बात है मेंस लिखना, पर मेरे ख्याल से अगर आप सेलेक्ट नहीं है ना तो आप एक भी बार प्री पास मत करिए, या इंटरव्यू में एक नंबर से आप छटाइए, बात बराबर है, क्योंकि आप दोनों सेम पेज पे हैं कुछ दिन के बाद ना, और इसका कोई मतलब नहीं होता है।
और जब आप फाइनली फेल, फेल होते हैं ना तो पता है क्या सुनने को मिलता है? क्या पता 9 में से 9 बार फेल किया होगा, झूठ बार बोल रहा है, 4 बार <laughs> मेंस लिखे हैं। हाँ, बहुत चीज़ सुनना पड़ता है। जब आप कंपटीशन में आते हैं ना तो आपके पास एक ही ऑप्शन होता है कि आप जीतिए, क्योंकि दांव पे ना सब कुछ लगा होता है, सब कुछ, आपका समय, आपका पैसा, आपका प्रतिष्ठा, आपके परिवार का प्रतिष्ठा, हर चीज़ दांव पे लगा रहता है। या तो आपको मिलेगा या तो आपका सब चीज़ खो जाएगा। तो या तो फिर जान लगा दीजिए अगर कंपटीशन में आए हैं तो, जैसा कि आप लोग आ चुके हैं, या तो जाने दीजिए, छोड़ दीजिए, मत करिए तैयारी। और अगर आए हैं तैयारी करने तो बिल्कुल जान लगा दीजिए कि सिलेक्शन होना ही चाहिए, ये एक सीट तो मेरा है। देखिए, मैं जिस दौर से गुजरा हूँ, आप लोग भी मतलब वो सोच तो आप लोग का भी होगा कि हाँ लगता होगा कि सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन कई बार जानते हैं जब नहीं होता है ना सिलेक्शन तो यकीन करना मुश्किल होता है कि मेरा कैसे नहीं हुआ। अदरवाइज लगता है कि हाँ मेरा तो हो जाएगा सिलेक्शन, हर किसी को फील आता है। मुझे जब फील आता था हर किसी को आता होगा, अपने दिल से जानिए पराये दिल का हाल। लेकिन जब नहीं होता है ना, क्योंकि ना हिंदी माध्यम से मेरे सारे दोस्त, अ, जिनका भी सिलेक्शन हुआ है सब इंग्लिश माध्यम वाले हैं, और हिंदी माध्यम वाले किसी का सिलेक्शन नहीं हुआ है। इनफैक्ट आप यकीन नहीं करेंगे, मेरे साथ हिंदी माध्यम का बस एक लड़का है जो एक बार मेंस लिखा था 2017 में, नहीं नहीं वो 2018 में, दूसरे बार जब हम मेंस लिख रहे थे तब लिखा था। क्योंकि यूपीएससी में लगभग 12 लाख फॉर्म गिरता है हर साल, ठीक है, 12 लाख में से लगभग जो है 12,000 का होता है हर साल क्या मैं प्री प्री पास करते हैं कितने लोग, 12,000 लोग। आप सोच के देखिए 12 लाख में से 12,000, 10% का नियम है उनका। कभी-कभी वो लोग कम भी कर देते हैं, 11,000, 9,500 तक भी करते हैं वो प्री पास। एक, एक बार तो मेरे ही टाइम में 9,500 पास किए थे, तो बोल रहा था सबको बहुत कम किया, 10% नहीं किया है। और पता है आपको इसमें से हिंदी माध्यम वाले कितने पास होते हैं? हिंदी माध्यम वाले 12 लाख में से लगभग होते हैं 6 से 7 लाख के बीच, क्योंकि हिंदी माध्यम की जनसंख्या ज्यादा है, तो 6 से 7 लाख के बीच होते हैं हिंदी माध्यम वाले फॉर्म भरने वाले। यानी इंग्लिश माध्यम से ज्यादा होता है हिंदी माध्यम वाला, सबसे ज्यादा वही होता है। और 12,000 लोग प्री पास करते हैं इस 12 लाख में से, उसमें से हिंदी माध्यम का जो रिजल्ट होता है वो प्री का लिए वो 400 से लेके 500 के बीच होता है। कभी भी 450, 440, 430 इससे ज्यादा नहीं होता है, कभी भी नहीं होता है। तो 12 लाख में से हिंदी माध्यम वाले जो प्री पास करते हैं वो 400 से 500 के बीच। बहुत खराब किस्मत रहा तो 400 के आसपास, बहुत बढ़िया किस्मत रहा हिंदी माध्यम वालों का तो 500 के आसपास। जब भी हम मेंस लिखे हैं 4 का 4 बार, हर बार हम अपने रूम में, जिस रूम में मेंस लिख रहे होते हैं, इकलौते स्टूडेंट होते थे जब हम मेंस लिखते थे। तो बीपीएससी के बारे में बताइए। बीपीएससी के बारे में उम, वन लाख ट्वेंटी थाउज़ेंड। अच्छा, तो बीपीएससी उसके बाद फिर क्या है कि तो मैं चार बार लिखे हैं, हर बार मतलब एक बार तो एक मैम ना हमको अचानक आके क्या बोले, अरे तुम हिंदी में क्यों लिख रहे हो, इंग्लिश में लिखो, सब इंग्लिश में लिख रहा है। अब वो जिस स्कूल में था, सरकारी स्कूल, हाई स्कूल था, तो वो उस स्कूल में पहली बार मेंस का पड़ा था सेंटर। तो हम बोले मैम हम हिंदी माध्यम से हैं। उनको लगा था कि सारे बच्चे का जो कॉपी देखी इंग्लिश में लिख रहा है, हम हिंदी में लिख रहे हैं। तो हम कुछ बोलते उससे पहले मेरे पीछे जो है एक भाई बैठे हुए थे, उन्होंने कहा मैम इनका हिंदी होगा इसलिए हिंदी में लिख रहे हैं। बोला अच्छा हिंदी में भी लिख सकते हैं? बोले हाँ <laughs> लिख सकते हैं, हिंदी में भी लिख सकते हैं। बीपीएससी प्री निकला था। अच्छा, आपका विकास बीपीएससी प्री निकला था। जब तक यूपीएससी दे रहे थे तब तक ना जानते हैं हर किसी को लगता है कि बस ये एग्जाम, उसके बाद हम आईएएस हैं, फिर हम ही माई बाप हैं, अपन ही भगवान है, वही नवाजुद्दीन सिद्दीकी सर का फीलिंग आता है। तब तक बीपीएससी को बिल्कुल भी टच नहीं किए थे, लेकिन ना अब जो है मतलब विचार बना रहे हैं कि अब यूपी बीपीएससी को थोड़ा सा सीरियसली देंगे। और हाँ, बीएसएससी के बारे में बताइए, बीएसएससी के बारे में क्या पढ़ने वा, पढ़ाने वाले हैं आप? श्रेया, आप मेरे साथ जीके जीएस पढ़ेंगे जिसमें हिस्ट्री रहेगा प्राइमरली, ठीक है। क्लास ये आपका आज से समझिए हिस्ट्री शुरू हो रहा है, ठीक। चलिए आज अब आप लोग मेरे बारे में बहुत ज़्यादा परिचित हो गए, इससे ज़्यादा जानने का जरूरत है नहीं। अब हम लोग आते हैं विषय विशेष पर कि आप लोग मेरे साथ जो पढ़ने वाले हैं, मेरे पढ़ाने का अंदाज क्या रहेगा। देखिए, आप लोग मेरे साथ जो पढ़ेंगे तो सबसे पहले तो मैं जो पढ़ाऊंगा वो मैं यहाँ पे तो जो लिख लिख के, अक्सर Bihar के बच्चों में खास करके होता है कि लिख लिख के बताइए ना। यूपीएससी का अंदाजा क्या होता है पढ़ाने का, जो पढ़ाने वाले हैं सर पूरा लिख के आते हैं और उसी में समझाते हैं और वो लाइन खींचते रहते हैं, ठीक है, और फिर अपना समझाते रहते हैं, इनपुट देते रहते हैं। परंतु Bihar के कल्चर का अगर मास्टर यहाँ में पीपीटी लेके आया है पढ़ाने के लिए, तो इसका मतलब उसको आता क्या है, ये तो किताबों रख करके पढ़ा देगा सीधा सीधा। तो अगर मास्टर इस तरह से लेके आया है, क्या लेके आया है, जो है पीपीटी लेके आया है, और उसके बाद पढ़ा रहा है कि हाँ जी मोहनजोदड़ो है, मोहनजोदड़ो का पता है हिंदी भाषा में क्या अर्थ होता है, मृतकों का टीला होता है। तो मोहनजोदड़ो का अर्थ मृतकों का टीला होता है। अगर इस तरह से पढ़ा रहा है मास्टर तो मास्टर को कुछ नहीं आता है। Bihar का ये कल्चर है, तो हम इस तरह से नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि हम Bihar के बच्चों को पढ़ा रहे हैं प्राइमरली। हाँ, हम लिखकर समझाएंगे, ये आप लोग के सामने नहीं रहेगा। हम जो है क्या करेंगे, लिख के समझाएंगे, ठीक। लिख के समझाने के बाद हम क्या करेंगे, सादा पेज लेंगे और सादे पेज पर लिखेंगे आप लोग के लिए कि मोहनजोदड़ो मोहन जो दड़ो मोहनजोदारो। इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है मृतकों का टीला, मृतकों का टीला। ये चीज हम क्या करेंगे, लिख के समझाएँगे। किस भाषा में होता है, हिंदी में या सिंधी में या बांग्ला में? तो सिंधी भाषा में, ठीक है। सिंधी भाषा कहाँ बोली जाती है? सिंधी बोली भाषा बोली जाती है पाकिस्तान के सिंध में, पाकिस्तान के सिंध में और भारत के गुजरात क्षेत्रों में, भारत के गुजरात क्षेत्रों में बोला जाता है। ये जो सिंध क्षेत्र है पाकिस्तान का, जो कराची शहर आप लोग सुने होंगे नाम, तो वो सिंध का एरिया है। और जब रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने जनगण मन लिखा था तो इसी सिंध के बारे में लिखा था, पंजाब सिंध गुजरात मराठा। अब सिंध तो हमारे पास है नहीं, तो हमने सिंध शब्द को रिप्लेस कर दिया है। बताइए अब सिंध की जगह क्या बोलते हैं? ये आप लोग के लिए आज मेरा पहला क्लास है। सर रिकॉर्डेड क्लास मिलेगा क्या ये वाला? हाँ भाई, रिकॉर्डेड क्लास मिलेगा, पूरा टाइम रिकॉर्डेड क्लास पड़ा रहेगा आप लोग के पास। इंग्लिश में भी प्लीज अभिषेक, इंग्लिश में भी। देखिए इंग्लिश का हम बात कर रहे हैं अभी, ठीक, इंग्लिश का बात कर रहे हैं अभी। थोड़ा सा हम लोग पहले बाइलिंगुअल में पढ़ाएँगे। हाँ बाइलिंगुअल रहेगा, समझिएगा बात को। जो चीज चीजें इंग्लिश में आप लोग को हिंदी में स... हाँ तो इसी तरह से हम लोग पढ़ेंगे। मैं लिख लिख के समझा दूँगा आप लोगों को। तो पंजाब सिंध गुजरात मराठा में से हम लोग सिंध को उड़ा चुके हैं क्योंकि हमारे पास अब सिंध नहीं है। अब आगे सुनिए, पढ़ाने का अंदाज तो यही रहेगा, लिख लिख के बताएँगे। और हाँ, अब आप लोग एक और हमको बात बता दीजिए, मैं आप लोगों को मान के चल रहा हूँ बाकी सभी, हालाँकि यहाँ तो लगभग मतलब चालीस पचास हजार बच्चे का एडमिशन हो चुका है विनायक बैच में कंप्लीट रूप से, और आप लोग के बैच में ऑलमोस्ट दस हजार बच्चे हैं जहाँ तक एडमिशन का बात है, पर आए हैं मतलब मुश्किल से चार सौ के आसपास। क्योंकि बच्चे ना क्या करते हैं, लाइव देखना पसंद नहीं करते हैं, रिकॉर्डेड देखते हैं। क्यों? क्योंकि तब वो स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। कौन बोरिंग की तरह सुनेगा धीरे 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 धीरे, थोड़ा स्पीड बढ़ा देते हैं वन पॉइंट फाइव वन। कुछ बच्चों को तो मैंने देखा है टू पॉइंट ओ पर सुनते हैं। अरे बाप रे, यू वाई टी भी मेरे घर के भी कुछ बच्चे हैं, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आता। खैर ठीक है, तो मैं उन सब का इंग्लिश पे आ रहे हैं हम, ठीक, इंग्लिश पर आ रहे हैं, राज इंग्लिश पर आ रहे हैं, प्रिया इंग्लिश पे मैं आ रहा हूँ, ठीक, एक एक करके ना। अब समझिएगा बात को, इसको जो कहते हैं पीपीटी पे लिखा हुआ, पीपीटी पे लिखा हुआ, इसको कोनोटेशन कहते हैं अंग्रेजी में। आप लोग को ये लिखा हुआ भी नोट्स चाहिए, एक नंबर बात। आप लोग को क्या चाहिए, ये लिखा हुआ भी नोट्स चाहिए, या फिर मैंने ना ये देखिए यहाँ से नोट्स बना दिए हैं ताकि आप लोग को क्या हो, आसानी हो। इंडस वैली सिविलाइजेशन, अब आप लोग इंग्लिश वाले देखिएगा, ये इसका एरिया है, देखिए ये हिंदी में है नोट्स, फिर उसी का इंग्लिश है, फिर हिंदी है, फिर उसका इंग्लिश है। तो इंग्लिश वालों के लिए अब खास करके मैं बात कर रहा हूँ कि देखिए हिंदी और इंग्लिश में एक के बाद एक नोट्स है, ठीक। ये हिंदी में, इसी का फिर इंग्लिश है, ये बिल्कुल प्योर। तो नोट्स आपको प्रॉपर इंग्लिश में मिलेंगे, ठीक है। तो नोट्स तो आपको प्रॉपर इंग्लिश में मिलेंगे। और जहां तक बात है कि मेरे समझाने का, तो ऐसा क्लास नहीं हो सकता है कि हम पूरा का पूरा जो बात हिंदी में बोल रहे हैं अब सेम टू सेम उतना ही बात हम इंग्लिश में बोले हैं, ठीक है। एक तो मेरी भी कुछ कमियां हैं टू बी फ्रैंक। दूसरा चीज़ क्या होगा कि क्लास ना एक घंटे का क्लास है, फिर बहुत लंबा खींच जाएगा और बहुत बोरिंग हो जाएगा। तब क्या होगा, जब हिंदी बोल रहे होंगे तब इंग्लिश वालों के लिए बोरिंग हो जाएगा, जब इंग्लिश बोल रहे होंगे हिंदी वालों के लिए बोरिंग हो जाएगा। हम लोग पढ़ेंगे <clears throat> प्राइमरी भाषा हिंदी होगी, हाँ नोट्स हिंदी इंग्लिश में टोटल हंड्रेड परसेंट रहेगा। एक एक लाइन जो हिंदी वालों को नोट्स मिल रहा है वही सब कुछ सेम टू सेम इंग्लिश वालों को भी नोट्स मिलेगा। नोट्स हिंदी में नहीं मिलेगा। आप लोग कहाँ रहते हैं भाई? ये अंग्रेजी है, इसके पहले हिंदी है, ये देखिए ये अंग्रेजी है, इसके पहले हिंदी है। देखिए सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल, सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ प्रमुख स्थल निम्नलिखित हैं। यहाँ देखिए major site of Indus Valley civilization, following are some of the major sites of Indus Valley civilization. <clears throat> अच्छा सोए अभी सर, बोला हिंदी में पर लिखा है इंग्लिश में, मैं ना दोनों कर दूंगा, ठीक है। जहां पे हाँ जो टर्म और वर्ड हम बोलेंगे उसे एक बार इंग्लिश में भी बता दीजिएगा, बिल्कुल हम वो कर देंगे, ठीक है। आफरीन, जो टर्म्स हम यूज करेंगे वो हिंदी में, वो टर्म हम अगर यदि कुछ म, मतलब जैसे कॉन्सेप्चुअल टर्म होगा, कीवर्ड्स होंगे, वो मैं इंग्लिश में कर दूंगा ताकि आप लोग को समस्या ना हो। और खान सर का पीडीएफ है मेरे पास, कोई बात नहीं है, खान सर का पीडीएफ है तो ठीक है, खान सर का क्लास भी में भी हो सकता है आपने देखा हो, पर खान सर के क्लास से तुलना मत कीजिएगा क्योंकि खान सर से मैं अपनी तुलना नहीं कर सकता हूँ, इतना मेरा हैसियत नहीं है। यूट्यूब वाले सर कहाँ गए? अब ये कौन से सर बता रहे हैं, क्योंकि यूट्यूब पे तो मैं भी पढ़ाता हूँ ना। हाँ भाई इंग्लिश में रहेगा, ठीक है। तो अब बताइए आज से ही शुरू किया जाए या फिर परिचय से थक गए? चंदन सर, धीरज सर भी पढ़ाएंगे भाई, चंदन सर धीरज सर का अपना सब्जेक्ट है।
चंदन सर और धीरज सर का अपना सब्जेक्ट है, वो आपके पास आके लेके आएँगे। चंदन सर मैथ लेके आएँगे, धीरज सर आपके पास रीजनिंग लेकर के आएँगे। तो वो मैथ और रीजनिंग लेंगे ना, उनका मैथ और रीजनिंग है, चंदन सर का मैथ और रीजनिंग है। किनका? चंदन सर का मैथ है और डीके सर का क्या है? रीजनिंग है। तो वो लोग तो अपना लेके आएँगे, आप लोग उनसे पढ़ने वाले हैं। क्या क्या पढ़ने वाले टॉपिक बता दें। हिस्ट्री में तो टॉपिक सिंपल सिंपल है भाई। हिस्ट्री में हम लोग क्या करेंगे, इंडस वैली सिविलाइजेशन से शुरू करेंगे, ठीक। उसके पहले पाषाण युग, पूरा पाषाण युग आता है। हम लोग एक चीज और है, हाँ एक बात और है, जो मेरे पढ़ाने का तरीका है, ठीक, वो मैं आप लोग को, आप लोग के साथ शेयर कर देता हूँ। अब जब ये क्लास खत्म हो जाएगा, जब ये क्लास खत्म हो जाएगा मतलब पूरा क्लास नहीं कि हाँ अब मेरा क्लास खत्म हो गया, अब कल से हम नहीं पढ़ाएँगे, ऐसा नहीं। जैसे एक टॉपिक है, हम लोग कोशिश करेंगे एक दिन में एक टॉपिक खत्म करने का, तभी क्लास जल्दी खत्म होगा। एक दिन में एक टॉपिक का मतलब होता है जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन आज खत्म किए, ठीक भाई लोग और बहन लोग, तब उसके बाद जैसे मान लीजिए पूरा पढ़ लिए, इंडस वैली सिविलाइजेशन ये कंप्लीट खत्म हो गया, मान लीजिए ये धौलावीरा ये सब पढ़ लिए, काली बंगा, जैसे ये देखिए यहाँ पर दे दिया है कौन सा हड़प्पा शहर है, कितने और किस किस नदी के तट पे है हड़प्पा शहर, वो किस किस नदी के तट पे है, हिंदी इंग्लिश दोनों में नोट्स, ये सब खत्म हो गया। मान लीजिए आर्थिक जीवन, धार्मिक जीवन, सामाजिक जीवन सब खत्म हो गया। तब पता है हम लोग क्या करने वाले हैं, उसके बाद हम लोग करने वाले हैं पी वाई क्यू, उसी दिन सेम डे पे, सेम डे पे। अगर आप लोग नहीं चाहेंगे तो नहीं कराएँगे, क्योंकि इसका कोई मतलब ये नहीं है कि हाँ ये कराना है, ये बस इसीलिए कि पढ़ तो लिए हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन, लेकिन इससे रिलेटेड कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा है अलग अलग एग्जाम में, एसएससी में, दरोगा में, बीपीएससी में, और कुछ कुछ अदर वाले स्टेट पीसीएस स्टेट वाले में भी, वो भी अगर यदि हम लोग एक बार रिवाइज कर लें, देख लें कैसे कैसे क्वेश्चन आया है, तो इससे क्या होता है कंप्लीट तैयारी हो जाती है, क्योंकि अल्टीमेटली आप लोग को वहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में ही तो टिक लगाना होगा, ये सब पढ़ने का अदरवाइज क्या फायदा। तब हम लोग पंद्रह बीस पच्चीस क्वेश्चन देख लेंगे। जैसे ये है क्वेश्चन है, हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं, आप लोग को दिया जाएगा टाइमर बनाने के लिए। एक जुते हुए खेत की खोज कहाँ से की गई है, हड़प्पा किस नदी के किनारे अवस्थित है, ठीक है, ये सब पूछा हुआ प्रश्न है। सिंधु सभ्यता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, ठीक है। तो अब अब सुनिए एक बात और, ये चीज मेरे तरफ से एक्स्ट्रा है, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है, ये सब पीवाईक्यू है, प्रीवियस ईयर में पूछे हुए क्वेश्चन है, ठीक। ये सब ये मेरे तरफ से है, ये क्लास में इंक्लूड नहीं है, आप लोग के स्टडी प्लान में ये इंक्लूड नहीं है, पर मुझे पर्सनली लगता है कि कितना भी पढ़ा दें, पढ़ा हुआ है, किताब में पढ़ा हुआ है, वाईटी पे इतने सारे लेक्चर पढ़े हुए हैं, फायदा क्या है जब तक कि हम प्रैक्टिस ना करें। तो <clears throat> आफरीन एक बार सिलेबस राउंड फिगर चला गया ऊपर। सुनिए, तो अगर यदि आप लोग करना चाहते हैं कि हाँ क्लास खत्म हो गया, अब 10 मिनट का प्रैक्टिस करा दीजिए, 15 मिनट 20 मिनट जो लगे, सारा चीज का प्रैक्टिस होगा कि चलिए पहले इस सवाल का जवाब दीजिए, फिर मैं आंसर ये करूंगा। जैसे आंसर अब इसका सी है, जो भी है, रंगपुर जहाँ हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी सौराष्ट्र में है, तो तभी मैं कराऊंगा, अदरवाइज मैं नहीं कराऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। All service BK sir please help me, कौन सा ऑल सर्विसेज आपको हेल्प चाहिए? हाँ, बुक से टॉपिक वाइज पढ़ाएंगे, टॉपिक वाइज ही होगा। तो <clears throat> ये वाला करवा करवाना है ना, क्या बोलते हैं, जो पीवाईक्यू है ये करवाना है, करवाएंगे, हाँ ठीक है। तो ठीक है, फिर पीवाईक्यू हर चैप्टर में रहेगा, हर दिन जो हम लोग क्लास को खत्म करेंगे उसके बाद पीवाईक्यू का प्रैक्टिस करेंगे, ठीक। इससे क्या होगा, आप लोग की पढ़ाई कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। और रही बात, तो हम लोग चलेंगे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ही। इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद वैदिक सिविलाइजेशन पढ़ेंगे, उसके बाद क्या पढ़ेंगे, बौद्ध पढ़ेंगे, फिर क्या पढ़ेंगे, जैन पढ़ेंगे, उसके बाद क्या पढ़ेंगे, महाजनपद पढ़ेंगे, फिर मौर्य पढ़ेंगे, then जो पोस्ट मौर्य पढ़ेंगे, फिर गुप्ता पढ़ेंगे, फिर पोस्ट गुप्ता पढ़ेंगे और संगम एरा पढ़ेंगे। उसके बाद मान लेंगे कि एंशिएंट इंडिया कंप्लीट हो गया। मेडिवल इंडिया में तो दो ही टॉपिक है, मेजर टॉपिक है, एक दिल्ली सल्तनत और एक मुगल एज। इन दोनों को पढ़ने के बाद फिर से हम लोग आएंगे कहाँ, तो मॉडर्न इंडिया में एंटर होंगे, ठीक है। सर दो टाइम हिस्ट्री पढ़ाइएगा। देखिए अब बैच दो है तो पढ़ाना दो टाइम होगा ना, ठीक है। जब हिस्ट्री दो टाइम है तो मतलब दो टाइम पढ़ाना होगा ना। अरे भाई रोज रुचि नोट्स मिलेगा। लक्ष्य लगता है लक्ष्य अभी अभी पहुंचे हैं। कितने बजे स्टार्ट हुआ? ये स्टार्ट हुआ है सेवन ए एम पे लक्ष्य, और हम लोग काफी कुछ बात कर चुके हैं, कोई बात नहीं, आप रिकॉर्डेड वीडियो देख लेना। चलिए सर टाइम बता दीजिए। टाइम है सात बजे से आठ बजे के बीच, क्या A M, seven A M to eight A M, ठीक। इसी समय आप लोग को रोज मिलेंगे हम लोग, मंडे टू सैटरडे। वैसे आज जो है मंगलवार है, पर हम लोग मिलेंगे यहाँ पे। मन सर कौशलेंद्र सर क्या पढ़ाएंगे? कौशलेंद्र सर आप लोग को पॉलिटी पढ़ाएंगे। हाँ भाई रिजवान रोज होगा। चलिए फिर ठीक है, आज का क्लास हम लोग शुरू करते हैं ना। क्लास शुरू करें आज का, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं हम लोग जब आ गए हैं तो। कल इंडस वैली सिविलाइजेशन पूरा कंप्लीट कर देंगे, पर आज हम लोग थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, ठीक। थोड़ा सा इंडस वैली सिविलाइजेशन। इकोनॉमिक्स कौन पढ़ाएंगे?
मेरे से पढ़ना चाहे तो आप मेरे से पढ़ सकते हैं इकोनॉमिक्स। चलिए अब हम लोग पढ़ाई शुरू करते हैं आज का। ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, बस दस मिनट पढ़ेंगे, दस मिनट हल्का सा लेक्चर सुनते हैं, उसके बाद आज का कंप्लीट कर देंगे। और हाँ, ये नोट्स मैं आप लोग को प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक। तो फिर अब मैंने प्राइवेट कर दिया है चैट को, ताकि अब हम लोग ठीक से पढ़ाई कर सकें। तो चलिए फिर शुरू किया जाए पढ़ाई। हम्म, एक सेकेंड, मुझे ना इसका थोड़ा सा सिस्टम समझना है। एक सेकंड बस। एक्चुअली क्या है ना, हम थोड़े से ये है टेक्निकली हैंडीकैप्ड है, और टेक्निकली हैंडीकैप्ड होने के लिए होने के बाद क्या हो जाता है ना, आदमी को काफी कुछ समस्या हो जाता है। तकनीक से ऐसा कुछ खास नाता रहा नहीं। आवाज बहुत ज्यादा आ रहा है उधर से, आवाज आ रही है इधर से? आवाज आ रही है? चलिए अब शुरू करते हैं हम लोग क्लास को। हम्म, अब शुरू करते हैं।
देखिए, पहला है सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता। थोड़ा सा आप लोग को जो मेरे साथ मैनेज करना पड़ेगा वो है क्या पता है, I V C, Indus valley civilization. थोड़ा सा जो आप लोग को मैनेज करना पड़ेगा, सर दिख नहीं रहा है। आ, बुक बाइलिंगुअल नहीं है क्या? आप लोगों को जो नोट्स मिलेगा वो पूरी तरह से बाइलिंगुअल मिलेगा। आप लोग शुरू से नहीं जुड़े थे ना, इसी वजह से। हाँ, ऑल क्लियर है भाई, नहीं दिख रहा है ना तो आप एक बार आ, ये कर लीजिए, रिफ्रेश कर लीजिए, क्योंकि बाकी सब मैसेज कर रहे हैं और क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। तो इसके बारे में थोड़ा सा लेक्चर सुन लीजिए बस आज के लिए। आज बहुत ही कम, ऐसा लगेगा ही नहीं कि पढ़ाई किए हैं आज, क्योंकि <clears throat> वैसे भी चालीस हो चुका है। हम लोग कोशिश करेंगे चालीस पैंतालीस मिनट में क्लास को कंप्लीट करने का, ताकि आप लोग का, हाँ हाँ आपका कमेंट जा रहा है, जा रहा है। आ, आपकी आवाज़ कम हो गई है, मेरी आवाज़ कम हो गई है, बाकी लोग तो क्लियर लिख रहे हैं। एक बार आवाज़ भी बता दीजिए जी, आप लोग क्लियर है ना? हाँ क्लियर है भाई। देखिए मेरी ओर से क्लियर है, मैंने क्लास स्टार्ट करने के समय ही पहले ही पूछ लिया था कि सब कुछ क्लियर है ना, तो बोल दिया गया था क्लियर है। चलिए बेसिक क्लास कल से स्टार्ट होगा, पर आज जो है हल्का फुल्का बस यूं ही सुन लीजिए। मेरे ख्याल से ये समझ विकसित करने के लिए तो ठीक है, लेकिन एग्जाम में इस तरह यहाँ से नहीं पूछेगा जो अभी हम लोग लेक्चर थोड़ा डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले बात कि भारत में जो सबसे प्राचीन सभ्यता मानी जाती थी, दुनिया में तीन सभ्यताएं थी जो सबसे प्राचीन मानी जाती थी। कौन कौन सी तीन प्राचीन सभ्यताएं थी? तो एक थी नील नदी घाटी की सभ्यता, जो नाइल नाइल सिविलाइजेशन या नाइल रिवर सिविलाइजेशन या मिस्र की सभ्यता, ठीक है, इजिप्शियन सिविलाइजेशन, या इसी को क्या कहते हैं इजिप्शियन, मैं इसलिए शॉर्ट में लिख रहा हूँ क्योंकि ये किसी काम का है नहीं। इजिप्शियन सिविलाइजेशन है। दूसरा क्या है, चाइनीज सिविलाइजेशन, चाइनीज सिविलाइजेशन या इसे कहते हैं येलो रिवर सिविलाइजेशन, नील न, अ, पीली नदी घाटी सभ्यता, इसे क्या कहते हैं, या तो पीली नदी घाटी सभ्यता, पीली नदी घाटी सभ्यता, घाटी की सभ्यता, और इसे मिस्र की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, ठीक है। और एक और तीसरी जो सभ्यता थी प्रमुख सभ्यता में, आप लोगों को पता है मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है वो, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन या मेसोपोटामिया की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता।
ये दुनिया की तीन बड़ी सिविलाइजेशन है जो ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन है, जिसमें से दो सिविलाइजेशन डेड हो चुका था पूरी तरह से। मिस्र की सभ्यता डेड हो चुकी थी और मेसोपोटामियन सभ्यता, ये हर सभ्यता कोई ना कोई नदी के किनारे बसती है। क्यों? क्योंकि कम से जो सबसे बेसिक चीज है वो है पानी। सभ्यता बनाने के लिए एक जगह स्थिर रहना पड़ेगा। नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है सर। कब से क्लास स्टार्ट है? इंदु क्लास स्टार्ट है सात बजे से और आज पहला दिन है क्लास का। और आज हम लोग बस यूँ ही, अभी तक तो हम लोग जो है ज़्यादातर टाइम बकैती कर रहे थे, पहला दिन था तो बनता है थोड़ा सा बकैती करना भी। और देखिए ऑल ओके ऑल ओके अब लिख रहे हैं, आपको यकीन नहीं होगा तो मैं यहाँ पे पब्लिक कर देता हूँ। ये देखिए नो प्रॉब्लम ऑल ओके है ना। आवाज़ आवाज़ कट के आ रहा है, प्रियंका ने कहा आवाज़। अब फिर से रजा ने लिखा है ऑल ओके ऑल ओके, ज़्यादातर का है देखिए ऑल ओके है। तो आप में से जिसको भी वीडियो या ऑडियो में कोई इशू है तो मैं एक बार फिर कह रहा हूँ कि वो आपकी एंड से है। अगर मेरे एंड से अगर थोड़ा भी इशू होगा तो सबको होगा, क्योंकि यहीं से सबको टेलीकास्ट हो रहा है, ठीक है। तो वो थोड़ा सा इशू रहेगा अगर यदि आप लोग थोड़ा सा उधर से, मेरे तरफ से कोई इशू नहीं है, आप लोग एक बार रिफ्रेश कीजिए, बाहर आके दोबारा ज्वाइन कीजिए। तो बस हम लोग अब वापस से मैं पब्लिक कर, प्राइवेट कर रहा हूँ। देखिए तो दुनिया में ना जो मिस्र की सभ्यता थी या नील नदी घाटी की सभ्यता थी वो डेड सिविलाइजेशन है, और जो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है ये भी एक नदी के तट पे, हाँ नदी के तट पे ही कोई ना कोई सिविलाइजेशन हो, सभी सिविलाइजेशन होता है, क्योंकि सिविलाइजेशन के लिए क्या होता है, सभ्यता स्थापित करने के लिए क्या होता है कि आपको एग्रीकल्चर वगैरह, आप घुमंतु सभ्यता विकसित नहीं कर सकते हैं कि पशुचारण सभ्यता है, घूम घूम के शिकार वाला खेत वाली सभ्यता है, घूम घूम के शिकार बस करते रहते हैं, पूरा कबीला साथ साथ चलता रहता है, तो वो एक जगह स्टैब्लिश नहीं हो पाएगा, ठीक है, डिस्टिंग्विश्ड फीचर्स डेवलप नहीं कर पाएगा वो अपने सिविलाइजेशन के सभ्यता का। सुन लीजिए, हालाँकि यहाँ से एग्जाम में सवाल बहुत कम ही आएगा, ये कॉन्सेप्ट का पार्ट है ताकि हम लोग बैकग्राउंड डिस्कस कर रहे हैं इंडस वैली सभ्यता का, ठीक है, सॉरी इंडस वैली सभ्यता बोल रहे हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन का, सिंधु घाटी सभ्यता का। तो तीन सभ्यताएँ थी दुनिया में, ठीक है, जब इसके बारे में पता नहीं था तब की बात बता रहे हैं। तो जो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है वो दो नदी के तट पर है, दो नदी के बीच है दरअसल। वो क्या है, दजला और फरात रिवर। एक तो है मिस्र की सभ्यता जो नील नदी घाटी की सभ्यता है, जो नील नदी के तट पर विकसित हुई है, मिस्र की सभ्यता या इजिप्शियन सिविलाइजेशन भी कहते हैं उसको। आप लोग को पता है मिस्र का एक नाम इजिप्ट भी है, दरअसल इजिप्ट ही है, हम लोग मिस्र बोलते हैं उसको। एक पीली नदी घाटी सभ्यता जिसको चाइनीज सिविलाइजेशन भी कहते हैं, जो येलो रिवर के दोनों ओर विकसित हुई है। और मेसोपोटामियन सभ्यता जो दो नदी के बीच विकसित हुआ है, एक नदी है दजला और एक नदी है फरात, ठीक है, दजला और फरात नदी के बीच में हुआ है। दरअसल इसका नाम जो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन पड़ा है वो इसके पीछे मेसो का क्या मतलब होता है, मेसो का अंग्रेजी मतलब होता है बीच, मिडिल। माइक्रो का मतलब होता है, माइक्रो का मतलब क्या होता है, छोटा।
माइक्रो का क्या होता है? छोटा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म या माइक्रो इकोनॉमिक्स। और मैक्रो का क्या होता है? बड़ा। मैक्रो का क्या होता है? बड़ा होता है। और बीच वाले भाग का क्या होता है? जो ना बहुत छोटा हो ना बहुत बड़ा हो, उसको कहते हैं मेसो कहते हैं ना। तो माइक्रो, मेसो और मैक्रो। तो मेसो का मतलब ही होता है बीच, और पोटामिया बना है पोटामस से, जिसका मतलब होता है नदी के बीच की भूमि। तो नदी के बीच की भूमि मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है, ठीक है। इसी को हमुराबी की सभ्यता भी कहते हैं, क्योंकि हमुराबी वहाँ का एक रूरल हुआ है बड़ा। तो ये तीन सभ्यताएं थी, लेकिन 1920 के आसपास आकर के जब रेलवे का विकास किया जा रहा था, मतलब रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी इन क्षेत्रों से, जिन क्षेत्रों में आज इंडस वैली सिविलाइजेशन है, तो वहाँ मिट्टी के बड़े-बड़े टीले हुआ करते थे, जिसमें से एक जैसे मोहनजोदड़ो है, उसको मृतकों का टीला लोग कहते भी हैं। क्यों? क्योंकि स्वाभाविक है वहाँ लोग रहते थे, दफन होंगे लोग, तो वहाँ के लोगों को हड्डी वड्डी दिखता होगा कभी-कभी, पानी वानी से जब या मिट्टी उड़ता होगा तो हड्डी दिखता होगा, तो उन लोगों ने मृतकों का टीला लिख ही दिया, पर किसी ने दिमाग नहीं लगाया कि ये जो टीला है कितने साल पुराना है। लेकिन जब रेलवे लाइन को बिछाने क्रम में खुदाई शुरू हुआ, तब नीचे से निकलने शुरू हुए बहुत सारा, क्या बोलते हैं, कब्र निकला, और भी जो बिल्डिंग्स विल्डिंग्स सब कुछ निकलना शुरू हुआ। तब पता चला कि यहाँ तो एक सिविलाइजेशन हुआ करता था, और उसका नाम रखा गया इंडस वैली सिविलाइजेशन। और इंडस वैली सिविलाइजेशन इस तीन सिविलाइजेशन के साथ एक चौथा सिविलाइजेशन दुनिया का एक बड़ा सिविलाइजेशन माना गया कि हाँ एक चार सिविलाइजेशन हो गए जो दुनिया के बड़े सिविलाइजेशन थे। ऐसे छोटा मोटा तो बहुत जगह है, बड़ा सिविलाइजेशन। उसके बाद फिर जब सिंधु घाटी सभ्यता पे और रिसर्च हुआ, ये अब लास्ट है, उसके बाद कल से हम लोग ठीक से पढ़ेंगे। सर सही से लिखिएगा क्योंकि लिख, हाँ ठीक है सही से लिखेंगे आज बार, कल से हम बहुत धीरे धीरे और आराम से लिखेंगे, ठीक। तो जब सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषताओं का वर्णन, विशेषताओं को ठीक से समझा गया आगे चल के, तब क्या देखा गया पता है कि सिंधु घाटी सभ्यता की अधिकांश विशेषताएं आज भी हिंदू समाज में, भारत में खास करके हिंदू समाज में और ग्रामीण समाज में आज भी मौजूद है। जैसे क्या देखा गया, सिंधु घाटी सभ्यता में यज्ञ होता था। क्या आज यज्ञ होता है? होता है। धार्मिक तत्व बता रहे हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में देखा गया क्या कि स्वास्तिक का जो है प्रयोग होता है। स्वास्तिक आप लोग देखे हैं? स्वास्तिक यही होता है ना स्वास्तिक जी ना? हाँ यही तो होता है, ऐसा ही होता है। ठीक बनाए है ना स्वास्तिक या गलत बना दिए जी? चलिए तो हाँ सही है, सही है, ठीक है। तो जो स्वास्तिक का प्रयोग होता था, और क्या आज स्वास्तिक का प्रयोग होता है? बिल्कुल होता है, तभी तो आप लोग बता रहे हैं कि सही है, अदरवाइज कैसे पता चलता। हालांकि कमबख्त जो है हिटलर ने इसको बदनाम कर दिया है, लेकिन वो हेकेन क्रॉस है क्योंकि वो थोड़ा सा टिल्ट है। बट क्या है, कई बार लोग को एक तो हिटलर की वजह से बदनाम हो गया है, हजारों साल पुरानी पुराना प्रतीक हमारा, और दूसरा चीज़ क्या है, कई बार कुछ लोगों को अगर हिंदू मान्यताओं पे प्रहार करना पड़ता है तो इनडायरेक्टली वो क्या बनाते हैं, स्वास्तिक बना देते हैं और कहते हैं फांसीवाद को मिटाना होगा। तो इनडायरेक्ट वे में चीज़ें तो लोग समझ ही जाते हैं और वो कहते हैं अरे स्वास्तिक थोड़ी है, ये तो हिटलर का प्रतीक हम बनाए हैं। तो ऐसा भी होता है। कोई नहीं आ, आकृति सर कमेंट नहीं शो कर रहा है, कमेंट नहीं शो कर रहा है विवेक, प्राइवेट है इसी वजह से आपका कमेंट मुझे शो कर रहा है, आपका खुद का कमेंट शो कर रहा होगा, ठीक है। हम लोग जब कुछ पब्लिक बात करते हैं और उसमें पब्लिक ओपिनियन चाहिए होता है तो फिर हम उसको प्राइवेट को पब्लिक कर देते हैं। यही मतलब बताया गया है मुझे कि आप इसी तरह से क्लास लेंगे। जब आप क्लास ले रहे होंगे और शांति से, तब आप प्राइवेट कर देंगे। और कई बार तो बोला गया है हाइड कर देने के लिए कमेंट, ताकि प्राइवेट कमेंट भी आप ना पढ़िए वन टू वन। हाँ, इराक के क्षेत्रों में थी मेसोपोटामिया की सभ्यता, ठीक। तो एक तो ये धार्मिक तत्व, दूसरा मातृदेवी की पूजा होती थी, ठीक है। और क्या मातृदेवी की पूजा आज होती है? होती है। हमारे साथ कई सारी गॉडेस हैं, जैसे धन की देवी लक्ष्मी है, विद्या की, इनफैक्ट जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो देवी चीजें हैं मनुष्य के जीवन में, वो सब की में जो है देवता नहीं देवियों का पूजा होता है। उसके लिए क्या चाहिए? विद्या चाहिए होता है। सरस्वती है उन धन विद्या की देवी। धन की देवी कौन है? माँ लक्ष्मी है ना। शक्ति की देवी कौन है? माँ दुर्गा है। तो विद्या चाहिए, धन चाहिए और शक्ति चाहिए। और इंसान को क्या चाहिए? तीन चीज देंगे, पावर देंगे, पैसा देंगे और बहुत सारा नॉलेज देंगे। इसके अलावा कुछ चाहिए होता है? सब कुछ बाकी इस तीन से मिल जाएगा आपको। तो मातृदेवी की पूजा आज भी होती है समाजों में। एक वहां पे क्या था कि जो भवन बनता था, पढ़ेंगे हम लोग भवन निर्माण शैली जो था, भवन निर्माण शैली में मुख्य जो खिड़की है घर का, वो मुख्य आ, क्या बोलते हैं, सड़क की ओर नहीं खुलता था। आज भी ग्रामीण क्षेत्रों में खिड़कियां मुख्य सड़क में नहीं खुलती हैं, आंगन की ओर खुलता है, ठीक। आंगन के चारों ओर कमरे होते थे। आज भी ग्रामीण क्षेत्रों में जाएंगे तो आंगन के चारों ओर कमरे वाले घर टाइप के मिल जाएंगे। तो कहने का बात यह है, जो हम कहना चाह रहे हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता की हजार विशेषताएं आज भी आपको भारतीय समाज में खोजेंगे। भारतीय समाज मतलब कन्याकुमारी में जाके नहीं खोजना है या नॉर्थ ईस्ट में नहीं खोजना है, गंगा के मैदानों में। जब गंगा के मैदानों में आज भी खोजेंगे तो क्या हो जाएगा? मिल जाएगा। एक मूवी आई थी ऋतिक रोशन सर की, मोहनजोदड़ो, ठीक है। उन्होंने कल्पना किया था, ठीक ठाक मूवी था समझने के लिए। तो मोहनजोदड़ो जो मूवी है, आप देखेंगे उस मूवी में जब मोहनजोदड़ो शहर नष्ट हो जाता है तो पूरा मोहनजोदड़ो के लोग उठ करके कहाँ आ जाते हैं? गंगा के मैदानों में आ जाते हैं। और पूछता भी है कि ये नदी है, ये नदी बढ़िया है, हम लोग यहीं बस सकते हैं। यानी पूरा मोहनजोदड़ो शहर छोड़ के गंगा किनारे आ गए। और उसमें एक व्यक्ति पूछता भी है कि वो तो सिंधु नदी थी, ये कौन सी नदी है? तब वो जो ऋतिक रोशन सर होते हैं वो क्या कहते हैं, ये गंगा है, यानी कि वो गंगा नाम रख दिया। तो कहने का मतलब ये था कि जब सिंधु घाटी सभ्यता जब डिस्ट्रॉय हुई तो वो सब लोग उठ करके आगे गंगा के क्षेत्रों में, और उसी सभ्यता चूंकि धीरे धीरे चल के आगे चल के उनकी यादें मिट गई, लेकिन जो वो कल्चर था वो कल्चर बना रह गया, यानी जीवित सभ्यता है ये भी। तो सिंधु घाटी सभ्यता को इस पूरे जो डिस्कशन का लब्बो लुबाब ये है कि ये अलाइव सिविलाइजेशन है, ये जीवित सभ्यता है।
और एक चाइनीज़ सिविलाइजेशन को भी माना गया कि ये भी जीवित सभ्यता है, क्योंकि हज़ारों साल पहले जो पीली नदी घाटी में जिस तरह के घर होते थे, जिस तरह की परंपराएँ होती थी, जिस तरह का ट्रेडिशन होता था, कल्चर होता था, वो सब है आज चाइनीज़ सोसाइटी में है। और वही चीज़ सेम इंडस वैली सिविलाइजेशन के साथ भी है। तो दुनिया की चार जो बिग सिविलाइजेशन है, फोर बिग सिविलाइजेशन, उसमें से दो डेड हो चुका है और दो अभी भी अलाइव है, इंडस वैली सिविलाइजेशन और येलो रिवर सिविलाइजेशन। मेसोपोटामिया और मिस्र को के डेड होने का एक बड़ा रीजन माना जाता है क्या? शामी धर्मों का उदय, शामी रिलीजन का जो उद्भव हुआ, उसने क्या किया कि सामी रिलीजन या अरेबियन कल्चर को इम्पोज किया। सामी रिलीजन में तीन रिलीजन आते हैं, कौन कौन सा आता है? जुडाइज्म आता है, ईसाई आता है और इस्लाम आता है, जिसे मोहम्मद सामी जो सुने होंगे या क्या बोलते हैं, हाँ मोहम्मद सामी। तो जो सामी शब्द है वो शामी, या आप लोग कई बार सुने होंगे एंटी सेमेटिज्म। एंटी सेमेटिज्म हालाँकि शब्द रूढ़ हो गया है, स्टैब्लिश हो गया है सिर्फ यहूदियों के लिए, पर वो यहूदियों के लिए नहीं है। सामी शब्द का मतलब ही होता है कि सेमेटिक रिलीजन जो होता है। सर नोट्स भी मिलेगा, हाँ भाई नोट्स भी मिलेगा। कहाँ थे अभी तक, जब तक हम नोट्स वोट्स का दर्शन करा रहे थे सारा चीज़, तब आप कहाँ थे? कोई बात नहीं है, नोट्स मिलेगा मिलेगा, ठीक। तो कहाँ थे हम लोग जी? हाँ, तो सामी धर्मों ने क्या किया <clears throat> कि जिन जिन क्षेत्रों में प्रसार किया वहाँ के लोकल कल्चर को खत्म कर दिया, ठीक है, लोकल ट्रेडिशन को खत्म कर दिया। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल अगर अभी देखना हो तो वो देखना होगा तो देखिए ईरान को। ईरान का पहले नाम क्या था? फारस नाम था। फारस कहाँ से आया? पारस, पारस से आया। पारस क्यों? क्योंकि पारस आया कहाँ से? पारसी धर्म से। वहाँ के लोग क्या थे? पारसी धर्म को फॉलो करते थे। बाद में जब वहाँ पे इस्लाम का प्रसार हुआ तो पारसी लोग वहाँ से भाग के चले आए भारत में और दुनिया के अलग-अलग देशों में चले गए, यानी ईरान से भाग गए। आज देखिए वहाँ पे पारसी धर्म का मतलब कोई नामो निशान नहीं है पूरे ईरान में, इस्लामिक परंपरा फैली हुई है और जो कुछ पारसी अपने पुराने उस 5000 साल पुराने कल्चर को फॉलो कर पा रहे हैं तो वो इंडिया में फॉलो कर पा रहे हैं। तो सेमेटिक रिलीजन ने क्या किया, जहां जहां प्रसार हुआ वहां के लोकल कल्चर को उसने वीड आउट कर दिया, ठीक है। तो इस वजह से क्या है, हमें मेसोपोटामिया सभ्यता के कोई अवशेष नहीं मिलते हैं, मतलब अवशेष मतलब अलाइव अवशेष, जिंदा, कि हाँ जो मेसोपोटामिया की सभ्यता में आज से 6000 साल पहले फॉलो किया जा रहा था आज भी फॉलो किया जा रहा है, ठीक। और ना ही ये दिखता है हमें कहाँ, मिस्र की सभ्यता में दिखता है, अलाइव नहीं है, अवशेष बचे हैं मिस्र की सभ्यता में, ऐसा कुछ नहीं है। तो दो जीवित सभ्यता है, सिंधु घाटी सभ्यता, और ये सवाल पूछा है आईएएस में पूछा था एक बार कि जीवित सभ्यताएँ हैं कितनी, कौन कौन इसमें से, और ये चारों ऑप्शन में था, और उसके बाद कूट वाला सवाल था, एक दो एक दो दो तीन दो तीन चार, इस तरह से था, उपयुक्त सभी। तो ये दो को माना जाता है अलाइव सिविलाइजेशन, कौन कौन? पीली नदी घाटी सभ्यता चाइना, इसी वजह से तो अब चाइना और इंडिया का टक्कर चल रहा है <laughs> क्योंकि यही दो बचे हैं जिंदा, मतलब सिविलाइजेशन के स्तर पे, ठीक है।
क्लास लेट स्टार्ट हुआ क्यों? क्योंकि आज पहला क्लास था और हम लोग थोड़ा बकैती कर रहे थे और पहला दिन तो इतना छूट मिलना चाहिए बकैती करने के लिए, ठीक है? तो आज के लिए सर यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, बहुत रेयर है रिजवान, बहुत रेयर है। आप लोग का समझ विकसित करने के लिए हम बस थोड़ा सा डिस्कस किए ये। तो उम्मीद है आज का बकैती और क्लास दोनों ही आप लोग को ठीक लगा होगा और कल से हम लोग प्रॉपर क्लास करेंगे, ठीक है? कल से क्या करेंगे? प्रॉपर क्लास करेंगे। और हाँ, आज जो अभी अभी ज्वाइन किया, मैं थोड़ा पब्लिक कर देता हूँ। आज जो जो आप लोग क्लास लेट ज्वाइन किए हैं तो उनको लगता होगा क्या कि जीवन का एक बहुत बड़ा ज्ञान छूट गया, तो उनके लिए मैं बता दूं दो बातें। पहली बात कि कोई बहुत बड़ा ज्ञान नहीं दिए हैं आज के लिए, बस यूं ही क्लास चला है। दूसरा चीज रिकॉर्डेड फिर भी अवेलेबल है, ठीक। कल से हम लोग प्रॉपर एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ेंगे। इंडस वैली सिविलाइजेशन का मेन पॉइंट लिखवा दीजिएगा। अरे सब कल लिखवा देंगे, आप लोग आइए तो रोज रोज जो जो बोले है इतिहास समझ में नहीं आता इतिहास भी समझा देंगे, आप लोग काहे चिंता करते हैं, ठीक है। आज बस यूं ही था, बकैती कर रहे थे बेसिकली हम लोग, ठीक है। आज के लिए हम लोग क्लास को ओवर करते हैं एक, ठीक है। कल हम लोग मिलते हैं, बाकी अब रोज मिलना जुलना रहेगा ही हम लोगों का पर डे। ऐसे ही आप लोग को सुबह सुबह यही मनहूस चेहरा देखने, देखना है अगले कुछ महीनों तक, और बाकी ठीक है, ठीक है। कल हम लोग फिर मिलते हैं और कल से प्रॉपर स्टार्ट होगा क्लास आप लोग का, मतलब क्लास दरअसल आप लोग कल से करने वाले हैं बेसिकली। Bye everyone.